कि जिस राबड़ी देवी को गवर्नमेंट नहीं बोलने आ रहा था, मुख्यमंत्री का डिफिनेशन नहीं मालूम का काम किया कि वो मुख्यमंत्री कैसे बन सकती है, मुख्यमंत्री का राजनीति का उनको पी भी नहीं मालूम है, पॉलिटिक्स वो कैसे करेगी।
हम्म हम्म
लेकिन राबड़ी देवी उस समय कुछ नहीं जानती थी पॉलिटिक्स का। आज यकीन मानिए आप कि अगर Shahabuddin साहब होते हैं तो आज Bihar में आरजेडी की सरकार होती।
हम्म हम्म
उनके अंदर जो क्वालिटी थी वो लालू वो लालू जी के भी अंदर नहीं है।
राजनीति।
ये बात बोलने में कहीं से कोई संकोच नहीं है।
हाँ।
वो एक घोषणा जो करते थे तो विधायक हो चाहे आम जनता हो, ये जानते थे कि अगर Shahabuddin साहब ने घोषणा किया है तो कहीं ना कहीं विधायक और Bihar के जनता के हित में घोषणा किया है।
तेजस्वी प्रसाद यादव ने जैसे ही कहा कि Bihar में खेला होगा, खेल होना अभी बाकी है, उसके बाद से लगातार लोग एक व्यक्ति का नाम सबसे ज़्यादा ले रहे हैं Social Media पर, वो है सिवान के दिवंगत सांसद मोहम्मद Shahabuddin. कह रहे हैं कि Shahabuddin साहब अगर होते तो खेला होने के लिए इतना समय नहीं लगता, दो ही घंटा काफ़ी था, किसी भी विधायक को इधर से उधर करके सरकार बना देते। लेकिन आज उनके जो नेता हैं, कार्यकर्ता हैं, वो Shahabuddin को याद कर रहे हैं और उन्हें मिस भी कर रहे हैं। हमारे साथ ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के युवा नेता एडवोकेट अजमल कमाल हैं। ये आप लोग भी कह रहे हैं, एएमआईएम के जो नेता हैं असदुद्दीन ओवैसी हो, चाहे अख्तरुल ईमान हो, आदिल साहब हो, आप सब लोग कह रहे हैं कि Shahabuddin साहब अगर होते तो ये स्थिति नहीं होती कि चार पांच विधायक नहीं तोड़ पाते आप।
देखिए, Shahabuddin साहब जो है ये प्रमाणित किए हुए हैं, ऐसा नहीं है कि लोग बोल रहे हैं, देश को दिखाए हुए हैं कि जिस राबड़ी देवी को गवर्नमेंट नहीं बोलने आ रहा था, मुख्यमंत्री का डिफिनेशन नहीं मालूम है कि मुख्यमंत्री होते क्या हैं, उनको Shahabuddin साहब ने मुख्यमंत्री बनाने का काम किया।
हाँ, हाँ, हम्म, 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 हाँ, हम्म,
आज अगर राबड़ी देवी या Tejashwi Yadav में कंपेरिजन कीजिएगा तो जमीन आसमान का है।
हम्म, हम्म।
Tejashwi Yadav ने एक स्थापित नेता।
कि अगर Shahabuddin साहब होते हैं तो आज Bihar में आरजेडी की सरकार होती, एकदम तय था।
हम्म। हम्म। हम्म, ये तय था। नहीं, सबसे ज़्यादा अभी जो सरकार गिरी तो चर्चाएँ Shahabuddin की होने लगी दो वजहों से। एक पहली वजह कि मुख्यमंत्री nitish kumar के बारे में उन्होंने कहा कि ये परिस्थिति के मुख्यमंत्री, एक बयान उनका ये आया, भाई पलट गए, वो इधर से उधर चले गए।
परिस्थिति के मुख्यमंत्री, परिस्थिति जी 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 जी
और दूसरा जो सबसे ज़्यादा बयान था वो ये था कि Shahabuddin अगर होते तो आज ये Bihar की स्थिति और आरजेडी की स्थिति नहीं होती। इन्हीं सारी बातों को लेकर के आप लोग कह रहे हैं कि भाई स्थिति नाजुक है इस वक्त इन लोगों की।
जी जी। आज आज मतलब बोलने वाली बात नहीं है, ये प्रमाणित है पहले से।
हाँ, पहले से, हाँ।
अगर चुनाव जिस समय हुआ था, जो 2020 में महागठबंधन, इसमें महागठबंधन लोग जो चुनाव लड़े थे, अगर उस समय Shahabuddin साहब होते तो आप यकीन मानिए कि आरजेडी सरकार में होती।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनके अंदर जो क्वालिटी थी वो लालू वो लालू जी के भी अंदर नहीं है।
राजनीति में,
ये बात बोलने में कहीं से कोई संकोच नहीं है।
हाँ।
अगर वो क्वालिटी होती तो आज तेजस्वी जी को मुख्यमंत्री लालू जी जरूर बनाते।
हम्म। हम्म।
वो क्वालिटी नहीं है। अगर Shahabuddin साहब होते हैं तो विधायक का जो राजनीति करने का जो उनका पैटर्न था, लोगों को साथ लेके चलते थे, विधायक को साथ लेके चलते थे, उनका कोई रूम में रूम में रूम में मीटिंग नहीं होता था, कोई जाति धर्म।
हम्म। हम्म। जात और धर्म की राजनीति। हम्म।
किया समझाया और उसके बाद सरकार बना दी गई। तो लोग राजनीति में इस वक्त जो चर्चा कर रहे हैं वो Shahabuddin की भी इसी माने में लेकर के कि इस वक्त मजबूरी ऐसी है कि दो चार विधायक इस पाले में नहीं आ रहे, Shahabuddin होते तो कम से कम तो 20, 30, 40, 50 विधायक भी वो ला सकते थे। उनकी ये राजनीति जो मजबूती थी उसको लोग आज भी याद करते हैं।